नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते। दोसों करमों के दाता भगवान शुर देव ने भेजा आपके लिए एक गुपतरशन देश। जे दोसों आने वाले चार दिनों के अंदर आप शबी की जुनकाल पर होने वाले हैं। बहुती महत पुनबदला, जैने शुनेंगे तो दोसों आपके भी होस उरजाएंगे, कुछ ऐसे ही कुछ गभरी होगे, कुछ ऐसे ही स्चमतकार, आप श 붙 you के जुनकाब में आने वाले चार दिनों के अंदर होने वाले हैं, कि दोस्तों सुनकर आप शभी के रोगती तो खड़े हूंगे, पर्फ दोस्तों हम आप शभी को बता दे कि जब आप इनके बार में अच्छे तरह शुनेंगे तो दोस्तों खूश्यों काउशू पूरे परिवार भाहेंगे हुआ दोस्वी को बिताती कि भगवन शुन्यदेप करम के दाता है तो दोस्वी में आपको कुछ विचे सव्धनाई आपको जरूरर करना है तो दोस्वी बड़े कुशकबरी आने वाले चार दिनों के अंदर मिलेगा और जो गर्हों की वीष्टति बनेगे इनके नुश्वार आपका राश्री पलकेशार हेगा तर्के महाल में परतेख चत्र में कौन कौन से बड़े बड़ाव कौन कुशकबरी आपको मिलने वाली है जी दोस्तो और इसको प्राद दोस्तों आप शेवी को बिदा दें कि इस वीडियो में भगवान शुनिदेप से जुड़ा जो बात आपको पताने वाले हैं जो कर्म से जुड़ी बात है दोस्तों बहुत ही अच्छी सीख है आप सभी की जुनकाल के लिए तो दोस्तों इन्हें आप बिल हमेखे हैं उद्यों कि जाएं। जाएं लिए स कंट बात करते हैं असके बात करते हैं आपकी शुरुआ के बारे इक सब्सेंटे में को से JUST जुड़ा है तो दोस्तों यह पूरा ध्यां शेज जरूर देखेंगा जिया दोस्तों हम आप शुपी को बता दे कि एक बार देवरिशी नारत जी बेकुंड धाम में गए वहाँ उन्होंने भगवान बिश्नुजी का नमन किया नारत जी ने स्री हरी बिश्नुजी से कहा कि प्रभू प्रित्वी पर अब आपका प्रभाव कम हो रहा है धर्म पर चलने वालों को कोई फल नहीं मिल रहा जो पाप कर रहे है उनका भ़ला हो रहा है तब शिरी बिश्नुजी ने कहा कि एशा नहीं है देवरुशी हो रहा है शब नियती के जर्य ही हो रहा है नारत बोले मैं तो देख कर आ रहा हूं पापियों को अच्छा फल मिला है और भला करने वालों को धर्म के रास्ते पर चलने वालों को बुरा फल मिला है भगवान ने कहा कोई येशी घटना बताओ नारजी ने कहा अभी मैं एक जंगल से आ रहा हूँ वहाँ पर एक गाय दलदल में फशी हुई थी कोई उसे बचाने वाला नहीं था तभी एक चोर उदर से गुजरा गाय को फशा हुआ देख कर भी नहीं रुगा वह उस पर पेर रखकर दलदल में लांग कर निकल गया आगे जाकर चोर को शोनी की मोरी से भरी एक थैली मिली थोड़ी देर बाद वहाँ शे एक बिर्द शादू गुजरा उसने उस गाय को बचाने की पूरी कोशिश की पूरे शरीर का जोर लगा कर उस गाय को बचा लिया लेकिर मैंने देखा कि गाय को दलदल से निकालने के बाद वह शादू आगे गया तो एक गढ़े में गिर गया प्रभू बताईए या कौन सा न्याय है नाराज जी की यह बात सुनने के बाद प्रभू बोले या सही ही हुआ जो चोर गाय पर पैर रखकर भाग गया था गढ़े में इसलिए गिरना पड़ा क्योंकि उसके भागे में मिर्तियू लिखी थी लेकिन गाय को बचाने की कारण उसके पुन्य बढ़ गए और उसकी मिर्तियू एक छोटी सी चोट में बदल गई इनसान की कर्म से उनका भाग तै होता है इसलिए दोसों इनसान को कर्म करते रहना चाहिए क्योंकि कर्म शेही भाग बदलता है अगर यश में आपके लिए कोई विनाशकारी पस्तिती है तो दोसों आप अच्छे कर्म कीजिए बगवान शुंदे पर विश्वास कीजिए आपका यहाँ दूर घटना आपकी प्रिशानी टल जाएंगी वह दोसों आपके अच्छे कर्म से ही आपके बदल जाएंगे जेदोसों तो दोसों यह ज्यान यह सीख अगर आपको अच्छा लगा हो तो दोसों विडियो को एक प्याराशा लाइक ज़रूरी करें और इनके पर तेर चुत्र में कौन-कौन स्वी बड़े महत्पुन बदला होने वाले हैं। कर्चे भी बढ़ेंगे अपनी फिजुल कर्ची पर आपको अंकुछ लगाना चाहिए। दोस्तों कि खास प्यक्ति के द्वारा ही आपको कुछ नौक्षान हो शकते हैं तो दोस्तों यसमें बैतर होगा कि भारिशंपरकों से आपको दूरी रखना चाहिए। दोस्तों प्रि जुल कर काम करना आपके लिए मुश्किल हो शकता है। दोस्तों यसमें आप अपने विचारों पर अड़े रहने के वज़शे किसी के साथ भी आपका एक मत नहीं होगा। इसलिए खुद ही काम को पुरा करने के आप कोशिश करें यह आपके लिए बैतर होगी। दोस्तों यह वे बतादें कि दोस्तों आपके राश्ची के लिए जो शव्य होंगि जो ग्रह हिस्तिती होगे यह बहुत बहुत हुंद होगा। दोस्तों यह बता दें कि आपके युगताओं मैं फिर छमता खुल कर लोगों के शामने जाहेर होने वाली है। vaccina को थot। किसी कमजोरी पर विजय भी हाशिल करने वाले दोसों परन्तु आलाशुवा फिर ज्यादा बोज मस्ती के शमय को यह में वश्त ना करें यह आपके लिए वैतर होंगे क्योंकि दोस्तों यह में आप जो है अपनी शम्ताओं का भरपूर उप्यों करने का शमय होगा तो दोस् सब्गेज फ़रित अपने धियान को कूष दोस्तों अगर किशी वहाँ detsu शम्ति की का डिने कि और दोस्तों यह तो यह में कॉस्टेश घ्रके क्योंकि दोस्ति कर दोटी नहीं होंगी और शक्यूंद रहे आपके लिए उसे मोंगे आपको बता दें कि दोस्तों यदि आप काम नए तरीके से शुरू करना चाहते हैं तो उस्षे शमुदित निरले लेने के लिए आपको अधिक वक्त यश्मी लग शकता है परिवार के किसे व्यक्ति के शाथ मद्वेद होने के वज़शे भी कुछ क परिवेद होने के बजाए चतुराई वफिर विर्यक्षे आपको काम लेना चाहिए दोस्तों विवक्ति से लिया हुआ काम आपके पक्ष में होगा दोस्तों आपको बदा दें कि किसी इस्तिदार से शमुदित सुब समचार भी सुनने से आपका मन श्मी परशन रहेगा द आपकी गोई जना यश में गलत हो शकती है इसलिए दुस्तों यश्मी उसपर आपको करना चाहिए अत्यदिक गुष्णा आपके लिए यश्मी आपके श्वास्त और आपके कार्यों क में हानी का कारण बढ़ चुकता है इसलिए दुस्तों यश्मी आपको धेहरी बनाकर रखना चाहिए आपको बता दें कि आपको कई शारी बातों की चिंता का नुभव होगा दोस्तों अधिक विचार करके आपके वल चिंता बढ़ा रहे हैं दोस्तों यदि समस्या का शमदान खुद से नहीं मिल पा रहा है तो दोस्तों किसी की मद्द लेना यह में आपके होने कि आपको कोशिश करें और रहेश में आप अच्छी हल भी डून पाएंगी और इसके प्राणा दोस्तों यह शमय आपके लिए आपके बता दें कि आपका संतुलित वहिवार सुब और असुब दोनों पक्षों में बहतर संदुरन बनाकर रखेगा अगर दोस्तों अस करें अकारण ही लोग आपके खिलाप हो जाएंगे इस बात के आपको ध्यान रखना चाहिए शादी दोस्तों आप जो है अपनी आर्तिक दिकापी ध्यान रखें किसी भी कारे में वेर्थी पेशा खर्चना करें यह आपके लिए बैतर होंगी आपके लिए उसे मेंगे तेंता हो शकता हो गी